आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं बिहार स्टेट 2020 का रिज़ल्ट कब तक जारी किया जाएगा और इसके अलावा जो है नियोजन को लेकर के कब तक आप सभी बिहार स्टेट परीक्षा में पास अभ्यर्थियों का नियोजन संभव है। आप में से बहुत सारे अभ्यर्थी बिहार स्टेट का रिज़ल्ट को लेकर के काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे हैं कि बिहार स्टेट का रिज़ल्ट आखिरकार कब जारी होगा और नियोजन की प्रक्रिया कब तक शुरू होगा। चूँकि आपको जानकारी होगा कि एक अप्रैल से जो है नौवीं और दसवीं कक्षा की पढ़ाई भी शुरू हो जाएगी। ऐसे में आप सभी अभ्यर्थी नियोजन को लेकर के काफ़ी ज़्यादा परेशान होंगे। लेकिन अभी आप तमाम स्टेट की परीक्षा में परीक्षार्थियों के लिए एक बड़ी खबर ये हो सकता है कि आप सबसे पहले कि रिज़ल्ट कैसे बिहार बोर्ड से जारी करवाएँ। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको, आप देख सकते हैं यहाँ पर आप तमाम अभ्यर्थी जो है, आप चाहते हैं कि आपकी रिज़ल्ट सबसे पहले जारी हो, क्योंकि जब तक आपका बिहार स्टेट 2020 का रिज़ल्ट जारी नहीं होगा तब तक आप नियोजन के लिए कोई भी मांग सरकार से नहीं कर सकते हैं। जी हाँ, सबसे पहले अभी सभी अभ्यर्थियों के लिए सबसे बड़ा चुनौती ये है कि बिहार स्टेट 2020 का रिज़ल्ट कैसे जारी करवाए। इसके लिए जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर, और इस वीडियो में आगे आप देखेंगे शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव आर के महाजन ने भी कुछ स्टेटमेंट दिया है कि होली के बाद जो है शुरू हो जाएगी स्कूलों में पढ़ाई। और और ख़ास बात यह है कि नियोजन को लेकर के भी उन्होंने एक दो शब्द कहा है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले आप देख सकते हैं कि शिक्षक नियोजन के संदर्भ में इसको लेकर के आप तमाम अभ्यर्थियों को जो है इस मेल आईडी पर सबसे पहले शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव जो है अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग के पास ये मेल करना होगा, जो हम आपको PDF प्रोवाइड कर रहे हैं, ये भी आप देख सकते हैं। दूसरा जो है बिहार बोर्ड के अध्यक्ष के पास भी आपको जो है मेल करना होगा। जितना ज़्यादा हो सके आप तमाम अभ्यर्थी ज़रूर से ज़रूर मेल करें। बिहार के मुख्यमंत्री के पास ये ईमेल आईडी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, और ये बिहार के जो उप मुख्यमंत्री है इसका मेल आईडी है। आप सभी अभ्यर्थी इस पर ज़रूर से ज़रूर मेल करें। और साथ ही अगर आप चाहते हैं कि बिहार भी ये जो है बिहार बोर्ड का ऑफिशियल नंबर है, कॉल करके आप पूछ सकते हैं कि बिहार STET 2020 का रिज़ल्ट कब तक जारी करेगा, क्योंकि जब तक बिहार बोर्ड बिहार स्टेट 2020 का रिज़ल्ट जारी नहीं करेगा तब तक आप सभी अभ्यर्थी नियोजन के लिए मांग नहीं कर सकते हैं या उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि आपका नियोजन कब तक होगा। इसलिए अभी जो है सबसे पहली प्राथमिकता हम तमाम स्टेट की परीक्षार्थियों के लिए होनी चाहिए, वो ये होनी चाहिए कि बिहार स्टेट 2020 का रिज़ल्ट जल्द से जल्द किस तरह जो है निकलवाया जाए। फाइनली ये है बिहार बोर्ड का ऑफिशियल नंबर जीरो छः सौ बारह बाईस बाईस पचपन उनचास, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। ये भी बिहार बोर्ड का जो है ऑफिशियल नंबर है और ये भी नंबर है और ये भी एक नंबर है जीरो छः सौ बारह बाईस बाईस पचपन उनचास। दूसरा जो आपको बता दें यहाँ पर ये भी एक कॉन्टैक्ट नंबर है, सभी तरह सभी नंबर जो है सही है, जीरो छः सौ बारह बाईस यहाँ पर छब्बीस नौ सौ सोलह, इस नंबर पे भी आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। आप तमाम अभ्यर्थी जितना ज़्यादा हो सके बिहार बोर्ड को कॉल करें कि सर बिहार STET का रिज़ल्ट कब तक जारी होगा, क्योंकि पहली खबर आ चुकी है कि 15 मार्च तक बिहार स्टेट 2020 का रिज़ल्ट जारी होगा, लेकिन अभी तक बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने अपना स्टेटमेंट देकर ये क्लियर नहीं किया है कि बिहार स्टेट 2020 का रिज़ल्ट कब तक जारी होगा।
साथ ही आपको जो लेटर भेजना है वो ये लेटर भेजना है शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव, मुख्यमंत्री और इसके अलावा जो है आप बिहार बोर्ड को जितना ज़्यादा हो सके ये लेटर भेजें। सेवा में अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग महाशय, stet 2019 का रिजल्ट जल्द प्रकाशित करने के साथ माध्यमिक शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी कराएं। जी हाँ, आप देख सकते हैं ये जो है आपको लेटर भेजना है कि stet 2019 का रिजल्ट जल्द प्रकाशित करने के साथ माध्यमिक शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी कराए। सैंतीस हज़ार अभ्यर्थी माध्यमिक में अगर शिफ्ट होते हैं तो प्रारंभिक शिक्षक नियोजन में काफ़ी भारी संख्या में भीड़ कम होगी। जी हाँ, आपको बता दें अगर सैंतीस हज़ार अभ्यर्थी अगर हाई स्कूल में अगर Joining कर लेते हैं तो संभवतः जो है मैक्सिमम अभ्यर्थी जो सिक्स टू एट में अभी ये सोच रहे हैं कि सीट नहीं है तो उससे उन सभी अभ्यर्थियों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। जिसका कम मेरिट है उसका भी नियोजन संभव हो जाएगा। सिक्स टू एट की बात कर रहे हैं, जी हाँ, सिक्स टू एट में वैसे अभ्यर्थी जिसका मेरिट कम है ये सोच रहे हैं कि सीट नहीं है तो उनकी सीटें भी इस आधार पर अगर बिहार स्टेट का रिज़ल्ट जारी होता है और इसका शिक्षक नियोजन हो जाता है जो 2020 में अभ्यर्थी Joining करेगा उनका, तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि जो है सिक्स टू एट का सीट ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, क्योंकि सैंतीस हज़ार अभ्यर्थी वहाँ पर अगर शिफ्ट हो जाते हैं तो आपको ये मेल करना होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस पहल से सबसे अधिक अपर प्राइमरी में त्रस्त अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिलेगी। जी हाँ, आपको बता दें जो कक्षा छः से आठ तक के अभ्यर्थी हैं उनको बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगा। इसलिए आप तमाम अभ्यर्थी इस मेल को, इस PDF को जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जितना ज़्यादा हो सके आप मेल ज़रूर करें। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष, मुख्यमंत्री, शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव, बिहार बोर्ड के पास जितना ज़्यादा आप जो है उप मुख्यमंत्री सभी के पास जितना ज़्यादा हो सके मेल करें। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि होली के बाद सभी पंचायतों में होगी नौवीं क्लास की पढ़ाई। जी हाँ, आपको बता दें होली के बाद शुरू हो जाएगी सभी पंचायतों में नौवीं क्लास की पढ़ाई। ऐसे में अभी जो शिक्षक नियोजन चल रहा है इसमें आपको बता दें सरकार का कहना था कि अंतिम सप्ताह मार्च तक जो है 27 मार्च 2020 तक हर हाल में हाई स्कूलों में शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। हालांकि जो प्रक्रिया अभी चल रही है इसके बारे में सरकार ने स्टेटमेंट दिया है, लेकिन जो stet 2020 की परीक्षार्थी है उनका नियोजन कब तक किया जाएगा इसको लेकर के सरकार ने अपना एक बार भी स्टेटमेंट देकर ये क्लियर नहीं कराया है। इसलिए हम सभी अभ्यर्थियों के लिए सबसे बड़ी चुनौती ये है कि बिहार स्टेट का सर्वप्रथम रिजल्ट कैसे जारी करवाया जाए। जी हाँ, आपको बता दें बिहार STET 2020 का रिज़ल्ट कैसे जारी करवाया जाए, पहली प्राथमिकता हम सभी अभ्यर्थियों की ये होती है। इसलिए जितना ज़्यादा हो सके बिहार बोर्ड को आप कॉल करें, मेल करें रिज़ल्ट को लेकर के कि तय समय सीमा के भीतर रिज़ल्ट जारी करें।
ताकि स्कूलों में जो सैंतीस हज़ार शिक्षकों के पद खाली है हाई स्कूलों में, उनकी नियोजन की प्रक्रिया पूरी की जा सके। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो है पाँच शिक्षकों की तैनाती का भी आदेश दिया है। जी हाँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव आर के महाजन ने इनकी पढ़ाई के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारियों को स्कूलों में पाँच स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की तैनाती करने का भी आदेश दिया है। वहीं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी और अंग्रेजी विषयों के एक एक शिक्षक यहाँ पद स्थापित होंगे। साथ ही शिक्षक प्रतिनियुक्ति भी किए जा सकते हैं। जी हाँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर शिक्षक प्रतिनियुक्ति भी की जा सकते हैं और मौजूदा नियोजन में नियुक्त होने वालों को भी तैनाती हो सकती है। तो सरकार फिलहाल आप जो भी बिहार स्टेट 2020 की परीक्षार्थी है उसको लेकर के सरकार गंभीर नहीं है। आप देख सकते हैं इससे स्पष्ट एक संकेत मिल रहा है कि जो नियोजन की प्रक्रिया पहले से चल रही है, अर्थात जो छठे चरण की अभी नियोजन की प्रक्रिया चल रही है बिहार के हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों में, इसको लेकर के सरकार ने बार बार टिप्पणी किया है और कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि बिहार स्टेट 2020 की परीक्षार्थियों का नियोजन कब तक होगा, इसको लेकर के सरकार ने ये क्लियर नहीं कर पा रहे। सरकार अपनी तरफ से आप देख सकते हैं। फाइनली अगर सेशन शुरू हो जाता है तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि बिहार स्टेट 2020 की परीक्षार्थियों का नियोजन जो भी पास करें उनका नियोजन चुनाव के बाद संभवतः हो सकता है। अगर हम सभी अभ्यर्थी अभी से सक्रिय नहीं होते हैं तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा पेचीदा भी हो सकता है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर। और साथ ही आपको बता दें यहाँ पर दूसरी बात कि बिहार के जो शिक्षा मंत्री है वो लगातार जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिहार सरकार का यात्रा का कार्यक्रम जो रखा गया है कुछ इस प्रकार से रखा गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आप तमाम अभ्यर्थी जो है माननीय शिक्षा मंत्री का भी घेराव चाहे तो कर सकते हैं और माननीय शिक्षा मंत्री के पास भी पत्र दे सकते हैं, या इसके अलावा जो है शिक्षा विभाग के पास, इसके साथ ही बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर पर आप जाकर दबाव बना सकते हैं। बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर से मिलकर रिजल्ट को लेकर के दबाव बनाए या फिर फ़ोन कॉल्स करें कि बिहार स्टेट 2020 का रिजल्ट कब तक जारी होगा। अगर आप तमाम अभ्यर्थी अगर दबाव बनाते हैं तो संभवतः आपका रिजल्ट जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। वहीं Cut Off की बात करें तो आप में से बहुत से अभ्यर्थी Cut Off को लेकर के परेशान हो रहे हैं कि Cut Off क्या हो सकता है। देखिए, Cut Off को लेकर के आप सभी अभ्यर्थी परेशान नहीं हो। बिहार सरकार ने अभी खुद जो है क्लियर नहीं किया है कि वे किस आधार पर नियोजन सॉरी नियुक्ति करेंगे या नियोजन करेंगे बिहार स्टेट की परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का। जी हाँ, आपको बता दें मिनिमम 45% जो है रिजर्व कैटेगरी के लिए और 50% जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए मिनिमम जो है Cut Off marks रखा गया है पास होने के लिए। अगर इतना मिनिमम 50% मार्क्स अगर आपका आ रहा है और यदि आप जनरल कैटेगरी में है तो आप पास की श्रेणी में आते हैं। वहीं अगर आपका मार्क्स जो है 45 परसेंट आ रहा है और आप रिजर्व कैटेगरी में आ रहे हैं तो आपको जो है पास की श्रेणी में माना गया है। लेकिन बोर्ड अध्यक्ष ने ये क्लियर नहीं किया है। बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर का ये कहना था कि हम जो है रिज़ल्ट उन्हीं अभ्यर्थियों का जारी करेंगे, जितना सीट है उतनी उतना ही सीट के अनुसार हम रिज़ल्ट जारी करेंगे, अर्थात सीट से ज़्यादा अभ्यर्थियों का रिज़ल्ट नहीं जारी होगा। डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपका रिज़ल्ट जारी होगा। बिहार स्टेट 2020 की परीक्षा में जो जितना मार्क्स लाए होंगे, जी हाँ, बिहार स्टेट 2020 की परीक्षा में जो भी अभ्यर्थी हाईएस्ट मार्क्स लाए होंगे उनका सबसे पहले नियोजन होगा, उसके बाद उससे कम वाले को होगा। लेकिन सोचने वाली सवाल ये है सबसे बड़ी बात कि अभी तक शिक्षक नियोजन को लेकर के सरकार ये क्लियर नहीं कर पाए हैं कि नियोजन आप सभी अभ्यर्थियों को किस आधार पर होगा। क्या आप सभी अभ्यर्थियों को फिर से जो है सभी ज़िलों के नगर निगम अर्थात अथवा जो है आपको सभी ज़िलों में सभी ज़िलों में आवेदन दिया एक बार फिर से देना होगा, जैसे कि पहले से होता रहा है। हालांकि आपको बता दें यहाँ पर एक बार फिर से अगर इस प्रक्रिया के आधार पर आपका नियोजन होता है तो आपको फिर से सभी जिला का चक्कर लगाना होगा शिक्षक बहाली के फॉर्म जमा करने के लिए, और वो जो प्रोसेस होगा वो काफ़ी ही ज़्यादा पेचीदा और बहुत ही ज़्यादा लंबा होगा। क्योंकि आप भी जानते हैं शिक्षक बहाली के लिए अभी जो प्रोसेस है मैट्रिक, इंटर, बीए, बीएड, ये सभी का जो है टीईटी, ये सभी को मार्क्स जोड़ करके उसके जो है परसेंटेज को भाग दिया जाता है, उसके बाद जो है यहाँ पर वेटेज भी दिया जाता है। तो फाइनली अगर इस आधार पर आप सभी अभ्यर्थियों का नियोजन होता है तो ये काफ़ी ज़्यादा पेचीदा हो सकता है। इसलिए आप तमाम अभ्यर्थी सबसे पहले शिक्षा विभाग पर दबाव बनाएं और इसके अलावा बिहार बोर्ड के ऊपर ज़रूर से ज़रूर दबाव बनाएं कि बिहार स्टेट 2020 का रिज़ल्ट जल्द से जल्द जारी करे सरकार।